नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और आपका स्वागत करता हूं लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में। जुकाम तो पहले भी होती थी, लेकिन आजकल जुकाम हो जाए तो बहुत लंबी चलती है, कई बार तो कई कई महीनों तक भी ठीक नहीं होती है। तो कैसी भी जुकाम हो, आज का ये नुस्खा जुकाम को तुरंत ठीक कर देगा। जुकाम के लिए घरेलू नुस्खा तैयार करने के लिए आपको चाहिए तुलसी, काली मिर्च, चीनी, नमक और पानी। आपको दो कप पानी में दस तुलसी के पत्ते, पाँच काली मिर्च और आधा चम्मच चीनी डालकर चाय की तरह उबाल लेना है। जब ये अच्छी तरह उबल जाए तब इसे आपको छान लेना है। छानने के बाद आपको इसमें एक चुटकी नमक अच्छी तरह मिला लेना है। बस झटपट तैयार है आपकी जुकाम की दवा। इसे आपको दिन में दो बार पीना है। तुलसी, काली मिर्च और नमक तीनों ही बॉडी में मौजूद इन्फेक्शन को तुरंत खत्म कर डालते हैं और विषैले पदार्थों को जल्दी से जल्दी बॉडी से बाहर निकाल देते हैं ताकि बॉडी क्विकली पूरी तरह से हेल्दी हो जाए। इसलिए इस नुस्खे को यूज़ करते ही जुकाम ठीक होना चालू हो जाती है और जुकाम में तुरंत आराम मिल जाता है। इसके यूज़ से एक दिन में ही जुकाम न के बराबर रह जाती है। जुकाम के साथ साथ होने वाले बुखार को भी ये नुस्खा चुटकियों में ही ठीक कर देता है, यानी एक ही नुस्खे से डबल बेनिफिट मिल जाता है। जुकाम होने पर ध्यान रखें कि ठंडी चीज़ें और दही नहीं लें। पूरे दिन थोड़ा थोड़ा करके हल्का गर्म पानी पीते रहें। इस ज़रा सी सावधानी का ध्यान रखने से जुकाम बहुत तेज़ी से ठीक होती है। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे और health tips देखते रहने के लिए मेरे चैनल Sachin Goyal को सब्सक्राइब कीजिए।